Hello my lovely student, this is Mansi, welcome back to the channel. So आज के सेशन में we are going to discuss about laws of refraction. Refraction के क्या लॉज है? इससे पहले हमने सीखा था लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन के लॉज और refraction के लॉज में एक चीज कॉमन है, पहले उसी को कर लेते हैं। Incident ray, refracted ray, also उसमें क्या था? रिफ्लेक्टेड रे, यहाँ पे रिफ्रैक्टेड रे बोलेंगे, and normal all lie in the same plane. अब अच्छा, all lie in the same plane का क्या मतलब है कि अगर आप एक पेपर पे इसको बना रहे हो, चाहे वो रिफ्लेक्शन वाला चीज हो या फिर वो हमारा refraction वाला पार्ट हो, इन दोनों ही केसेस में पेपर पे अगर आप बना रहे हो, पेपर को टेढ़ा कर रहे हो, तो वो पेपर पे ही रहेंगे, थ्री डी नहीं हो रहे, मतलब इस वो मतलब होता है they lie on a same plane. ठीक है, तो वो रिफ्लेक्शन में भी है और refraction में भी है। क्लियर यहाँ तक? नेक्स्ट लॉ देखते हैं। अब यहाँ पे आगे के दो टॉपिक थोड़ा सा और ध्यान से समझने हैं हमें। पहला है जी Snell's Law Of Refraction. अब ये स्नेल्स लॉ क्या है? देखो, हमने रिफ्लेक्शन के टाइम पे देखा था कि अगर इस तरीके से एक इंसिडेंट रे आ रही है और वो इस तरीके से जा रही है और यहाँ पे नॉर्मल है, तो हमारा एंगल आई और एंगल आर, मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन दोनों सेम होते हैं। आई इक्वल्स टू आर, दोनों का एंगल हमारा सेम होता है। अब जब यहाँ पे हम बात करते हैं, जैसे ये देखो, ये इंसिडेंट रे आई और इस तरीके से वो रिफ्लेक्टेड रे में हो गया। अब एक एंगल हमारा यहाँ बना नॉर्मल के साथ, एक एंगल बना हमारा यहाँ पे। अब इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है वो हमारा स्नेल्स लॉ बनाते हैं। दोनों इक्वल नहीं है, ये तो पक्का है, दोनों इक्वल नहीं है। सो स्नेल्स लॉ क्या कहता है वो देख लेते हैं। Snell's law gives the relation between the angle of incidence, जो मैंने अभी आपको बोला कि एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ refraction के बीच का रिलेशनशिप बताता है वो, and refractive indexes of given pair of medium, और दोनों के ही रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस भी बताता है। अगेन आप कहोगे मैम पहले तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ही समझा दो, तो इसके बाद वाला टॉपिक हमारा वही है। अभी के लिए देखते हैं स्नेल्स लॉ के हिसाब से दोनों के बीच में रिलेशन है क्या। So according to Snell's law, the ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction is constant. This law is also known as Snell's law of refraction. वो तो मैंने आपको पहले ही बता दिया। अब उन्होंने देखो बहुत कोशिश करी कि आई और आर के बीच में रिलेशन है, बहुत चीजें लगा के देख ली, ट्वाइस है या थ्राइस है या हाफ है, क्या है, तो उन्होंने देखा भाई कुछ भी रिलेशनशिप नहीं आ रहा दोनों में। लेकिन फिर उन्होंने किया कि यार इनके अगर दोनों के साइन की टर्म्स रख रहे हैं ना, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं एक रफ एग्जाम्पल दे रही हूँ आपको सिर्फ समझाने के लिए कि मान लो इस तरीके से हमारा था, ये ज़्यादा परपेंडिकुलर होगी पर चलो समझ जाना, ये नॉर्मल के साथ एक ये एंगल था, एक ये एंगल था। अब वो कह रहे हैं कि साइन आई, मतलब इसका साइन की जो वैल्यू है और इसकी जो साइन की वैल्यू है, दोनों का जब हम रेशियो कर रहे हैं ना तो एक कांस्टेंट आ रहा है। ये कांस्टेंट बेसिकली हमारा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है जिसपे अभी हम जा रहे हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। सो, यहाँ पे उन्होंने स्नेल्स लॉ की जब भी हम बात करेंगे, ये बात करेंगे कि स्नेल्स लॉ हमारा रिलेशन बताता है इंसिडेंट रे और रिफ्रैक्टेड रे के बीच का, मतलब दोनों के एंगल्स के बीच का। और क्या है कि साइन आई अपॉन में sine R will always equal to an constant. ठीक है, ये चीज समझ में आ गई। तो ये हो गया हमारा स्नेल्स लॉ। अब ये जो बार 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 हमारा आ रहा था रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ये क्या होता है इसको समझते हैं। सो, अब यहाँ पे पहले मैं पढ़ के बताती हूँ and then I will explain you. बहुत सिंपल है। When light passes from one medium to another medium it changes its direction. ये तो हम पढ़ के आए हैं कि जब एक मीडियम से लाइट दूसरे मीडियम पे जाती है तो वो अपनी डायरेक्शन चेंज करती है। सॉरी मैंने एरो गलत लगा दिया, इस तरीके से जाती है। सो, वो अपनी डायरेक्शन चेंज कर। The extent to which the direction changes is expressed in terms of refractive index. देखो अभी हमने जब refraction के बारे में पढ़ा तो मैंने आपको सिंपल बताया कि इस तरीके से अगर एक हमारी रे आ रही है और ये हमारा नॉर्मल है, तो अगर रेयरर से डेंसर में आ रही है तो वो टुवर्ड्स नॉर्मल जाएगी, एंड इसी तरीके से अगर वो डेंसर से रेयरर में जा रही है तो वो अवे फ्रॉम, मतलब नॉर्मल यहाँ है तो वो इस तरीके से जाएगी। पर ये कितनी इधर जाएगी या कितनी इसके पास होगी, कितना चेंज होगा, वो हमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बताता है। ठीक है, the value of refractive index, अब ये इसकी वैल्यू कैसे निकलेगी, is dependent on the speed of light in two mediums. अब दोनों मीडियम में स्पीड ऑफ लाइट क्या है, जैसे ऊपर अगर मान लो हमारा एयर था एंड then glass में, मतलब एयर टू सॉलिड हमने पास किया, तो स्पीड ऑफ लाइट एयर में कितनी है और स्पीड ऑफ लाइट सॉलिड में कितनी है, उसको डिवाइड करके हमारा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आता है। I hope everything I am saying is making sense. Please video को दोबारा देखना क्योंकि थोड़ी सी नई चीज़ है लेकिन सिंपल चीज़ है, अगर ढंग से समझोगे तो समझ में आ जाएगी। चलो आगे मैं पढ़ती हूँ। V I is the speed of light in medium 1 and V2 is the speed of light in medium 2. The refractive index of medium 2 with respect to medium 1, मतलब इसको बोलते ऐसे हैं, with respect to medium 1 is represented, represented as N21. इसको मैं ऊपर करती हूँ। सो सिंपल वर्ड्स में आप देखो, ये तो रिप्रेजेंट करने का तरीका है। सिंपल वर्ड्स में जैसे मैंने बोला मीडियम 1 अगर हमारा एयर है और मीडियम 2 हमारा सॉलिड है, तो सिंपल सी चीज है यार, एयर में जो है स्पीड ऑफ लाइट कितनी है और सॉलिड में स्पीड ऑफ लाइट कितनी है, दोनों को डिवाइड किया, हमारे पास आ गया इन दोनों का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। और कैसे बोलेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है Refractive index of medium 2 with respect to medium 1, इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे। और इन शॉर्ट में हम बोल सकते हैं this is speed of light of, मतलब speed of light of medium 1 and this is V two is speed of light of medium 2, मतलब इन मीडियम 2। ठीक है, यहाँ तक समझ में आया? Please do watch it again ताकि ये क्लियर हो जाए। आगे देख लेते हैं, if medium 1 is vacuum और एयर, अब या तो वैक्यूम है कि एयर भी प्रेजेंट नहीं है, कुछ नहीं है, या एयर है, then the refractive index of medium 2 with respect to medium with respect to vacuum is known as absolute refractive index of the medium. अब अगर आप जो कंपैरिजन कर रहे हो वो एयर से कर रहे हो, अब एक तो है कि भैया किसी, अ, लिक्विड से लाइट पास हुई सॉलिड पे, ठीक है, वो तो फिर जैसे हमने देखा अभी वैसे हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालेंगे विद रिस्पेक्ट मीडियम 1 का विद रिस्पेक्ट टू मीडियम 2। लेकिन यहाँ पे वो बोल रहे हैं कि अगर आपका मीडियम 1 जो है वो एयर या वैक्यूम है तो जो भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकलेगा उसको हम बोलते हैं एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। और बहुत सारी चीज़ों के वैक्यूम और एयर के कंपैरिजन में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें दे रखे हैं, जो कि हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। अब इस केस में हमारा क्या होगा, इसको हम क्या नेम दे सकते हैं, एन एम, मतलब speed of light in air upon में speed of light in the medium, जिसको हम सी अपॉन we, सी का यहाँ मतलब है speed of light in air हमारा, ठीक है। So where C is the speed of light in air, V is the speed of light in other medium and N M is the refractive index of the medium. ठीक है, क्लियर है? एक बार बस टेबल देख लेते हैं, इसका हमें इतना यूज नहीं है, बस आपको समझ में आना चाहिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है। और ऐसा कहीं नहीं है कि आपको न्यूमेरिकल्स में इसको यूज करना है या सारे रटने पड़ेंगे, ऐसा कुछ नहीं है, बस आपकी नॉलेज के लिए। सो, यहाँ पे जैसे एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे रखा है 1.0003, आइस का दे रखा है इतना, वाटर का इतना, अल्कोहल का इतना, फ्यूज क्वार्ट्ज का इतना है और ऑयल वगैरह का, इन सब चीज़ों का दे रखा है कितना है। इसमें आपको भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, बड़ी क्लासेस में यूज होगा, बट अभी के लिए आपके लिए सिर्फ ये समझना जरूरी है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता क्या है। इन शॉर्ट मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मतलब जैसे हमारे दो मीडियम है तो पहले मीडियम में स्पीड ऑफ लाइट कितनी है और दूसरे मीडियम में स्पीड ऑफ लाइट कितनी है, दोनों को डिवाइड कर दो, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आ गया, ठीक है। और यही हमारा वो होता है, फिर कितना वो बेंड होगा, जितना ज़्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा उतना ज़्यादा बेंड होगा, उतना ज़्यादा चेंज आएगा मतलब उसकी बेंडिंग में, तो वहाँ पे बस यूज़ है। तो सिर्फ आपका थ्योरेटिकल है इसमें, तो आप वही बस समझना। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा होगा about spherical lenses, but I am going to take this topic in the next video. I'll see you all in the next video. Till then, take care and.